हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज हम हिंदी साहित्य के इतिहास को देखेंगे। हिंदी साहित्य के इतिहास को पढ़ने से पहले हम इतिहास को समझेंगे कि इतिहास क्या है। तो जो अतीत में घटनाएँ घट चुकी होती हैं उसे हम इतिहास कहते हैं। तो जो अतीत में घटनाएँ घट चुकी हैं तो हमें उसे पढ़ना ज़रूरी क्यों है? हम क्यों पढ़ें? जो घटनाएँ घट चुकी तो घट चुकी। तो यहाँ हम देखेंगे कि इतिहास को पढ़ना ज़रूरी क्यों है। तो सबसे पहले हमें ये जानना है कि जो घटनाएँ घटती हैं तो वो घटनाएँ जो हैं वो दोबारा घट सकती हैं, लेकिन जो उसके परिणाम हैं वो दोबारा वही ना रहें, इसीलिए हमें इतिहास पढ़ना ज़रूरी है। उदाहरण के लिए हम देखते हैं कि जब अंग्रेज़ों ने भारत पर आक्रमण किया था तो उस वक्त जो राजा थे उनमें आपसी मतभेद था, एकजुटता नहीं थी। तो अंग्रेज़ों ने इसका फ़ायदा उठाया और उन्होंने उस मतभेद को और अधिक बढ़ाया और फूट डालो राज करो इसको, इस रणनीति को अपनाया और सभी राजाओं को एक एक करके पराजित कर दिया और अपना अधिकार भारत पर कर जमा लिया। तो अगर वो उस तरह की घटना दोबारा घटती है तो हमें हमें पता है कि इस ऐसी ऐसा हुआ था और इसके परिणाम ये ये हुए थे। तो हम उससे क्या सीखेंगे? हम सीखेंगे कि अगर कोई विदेशी दोबारा इस तरह से आक्रमण करता है भारत पे तो हम क्या करेंगे कि आपसी मतभेद भूलकर एकजुट होकर और वो परिणाम ना हो, उस बेहतर परिणाम हो, इसके लिए एकजुट होकर उन, उनको पराजित करेंगे, उनको अपने देश से बाहर करेंगे। तो अभी परिणाम क्या होगा कि हम उस, उनके अधीन नहीं होंगे बल्कि उनको बाहर कर देंगे। तो इसीलिए इतिहास पढ़ना ज़रूरी है। अब हम इसके शाब्दिक अर्थ को देखते हैं कि इतिहास का शाब्दिक अर्थ क्या है। तो इतिहास का शाब्दिक अर्थ है इति प्लस हास, अर्थात ऐसा ही हुआ होगा, ऐसा ही हुआ होगा, हुआ होगा। इसकी परिभाषा को देख लेते हैं। तो पहला परिभाषा है कोहलर के अनुसार, कोहलर के अनुसार इतिहास अर्थपूर्ण होता है। इतिहास क्या होता है? अर्थपूर्ण होता है। कुछ युग, कुछ घटनाएं और कुछ व्यक्ति अन्यों की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण होते हैं और इस कारण तत्कालीन घटनाओं के केंद्र बनते हैं। अर्थात कुछ घटनाएं, कुछ युग, कुछ व्यक्ति जो होते हैं उस जो उस जो समय होता है उस समय में वो अन्य लोगों की अपेक्षा, अर्थात जो घटनाएं हैं वो अन्य घटनाओं की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण होंगी, जो व्यक्ति है वो अन्य व्यक्ति की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण होगा और जो समय है वो जो बाकी समय है उसके अधिक महत्वपूर्ण होगा। जैसे कि हम उदाहरण के लिए देखते हैं कि जो 2020 था, 20 साल था, वो अन्य समय के अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण था, क्योंकि उस वक्त कुछ घटनाएं ऐसी घटी थी जो कि अन्य घटनाओं की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण थी, और वो घटना थी कोरोना वायरस का भारत में आगमन। जब भारत में कोरोना वायरस आया था तो भारतीय जनजीवन पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ा था, तो उस घटना ने अपना बहुत अधिक प्रभाव डाला था, तो वो घटना महत्वपूर्ण थी। और जो व्यक्ति, कौन व्यक्ति महत्वपूर्ण थे उस वक्त, डॉक्टर्स या फिर जो प्रधानमंत्री थे देश के, उन्होंने किस तरह से इस घटना को, जो घटना घटित हुई थी उसको संभाला, उसको नियोजित किया। तो ये जो सारे घटनाएं थी, जो व्यक्ति थे, जो समय था, वो अन्य की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण था, तो इसके बारे में हम इतिहास लिख सकते हैं। तो ये और ये जो थे जो तत्कालीन, जो कि 2000 अगर हम 19 देखें, 20 देखें, 21 देखें, तो इसमें इन तत्कालीन घटनाओं में, तत्कालीन समय में ये जो समय था वो केंद्र था, तो उसका इतिहास लिखा जा सकता है। तो कोहलर के अनुसार यही है कि इतिहास अर्थपूर्ण होता है और जो घटनाएं अन्य घटनाओं की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण होती है वो इतिहास के कार इतिहास का केंद्र बनता है। दूसरा उदाहरण क्या है, हीगल के अनुसार इतिहास घटनाओं का अन्वेषण, संकलन मात्र नहीं है, अपितु उसके भीतर कार्य कारण संबंध विद्यमान है। इतिहास घटनाओं का अन्वेषण, अन्वेषण का अर्थ है खोज करना, संकलन का अर्थ है इकट्ठा करना, अर्थात केवल घटनाओं को खोज के और उसको इकट्ठा कर लेना ही इतिहास नहीं है। उनके बीच में, घटनाओं के बीच में, घटनाओं और जो खोजा गया है उसके बीच में एक कार्य कारण का संबंध होना चाहिए। जो घटनाएं रहती हैं उसके घटनाओं के पीछे कारण क्या था। अभी जैसे हमने पिछले उदाहरण में देखा कि उसका कारण था कि उस वक्त जब देश पर अधीन किए थे रा, राजाओं ने, वो अंग्रेजों ने, तो उसका कारण था आपसी मतभेद। तो वही कार्य कारण का संबंध विद्यमान है, तभी तो हम बेहतर परिणाम देखेंगे आने वाले भविष्य में। तो उसमें कार्य कारण का संबंध विद्यमान होना चाहिए, केवल अन्वेषण और संकलन मात्र इतिहास नहीं है, ऐसा हीगल ने कहा। अब क्रोचे ने क्या कहा? क्रोच क्रोचे ने कहा कि इतिहास का इतिहासकार का कार्य केवल घटनाओं को इकट्ठा करना ही नहीं अपितु उसका आलोचनात्मक दृष्टि से विश्लेषण करना भी है। इन्होंने भी कहा कि केवल घटनाओं को इकट्ठा कर लेना, जैसा कि हेगल ने कहा कि घटनाओं को अन्वेषण और संकलन करना, यही बात इन्होंने भी कहा कि घटनाओं को केवल इकट्ठा करना ही नहीं, उसका आलोचनात्मक करना। आलोचनात्मक अर्थ है कि विरोधाभास, विरोध करना। विरोध का यहाँ आता, यहाँ विरोध का अर्थ ये है इस जगह पर कि जो घटनाएं हैं वो प्रमाणिक होनी चाहिए और विश्वसनीय होनी चाहिए, उस उसकी आलोचना इतनी अधिक नहीं होनी चाहिए, उस वो प्रमाणिक होना चाहिए और उसका जो विश्लेषण किया जाए वो अर्थपूर्ण होना चाहिए, तभी वो इतिहास के बारे में वो एक सफल इतिहासकार माना जाएगा। और जैसे कि जो भी उसका जो तथ्य है वो भी एक प्रमाणिक होना चाहिए और उसका आलोचना अगर कोई करता है तो आलोचनात्मक अधिक आलोचना नहीं की जानी चाहिए उसकी, और उसका विश्लेषण भी प्रमाणिक होना चाहिए, तभी वो सफल इतिहासकार माना जाएगा। क्योंकि उसके तथ्यों में जितनी अधिक तटस्थता रहेगी उतना ही अधिक वो प्रमाणिक होगा जो घटनाएं हैं। उसके बाद हम दर्शन को देखते हैं कि दर्शन क्या है। दर्शन संस्कृत के दृश्य धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है देखना। लेकिन हम दर्शन का साधारण अर्थ दिन में अगर कहें तो आँखों से देखना से ले लेते हैं, लेकिन इसका अर्थ सिर्फ आँखों से देखना नहीं है। इसका अर्थ है स्थूल रूप से भी देखना और सूक्ष्म रूप से भी देखना। सूक्ष्म रूप से देखने का अर्थ है कि आध्यात्मिक की नज़र से देखना। दर्शन का अर्थ यही है कि आप आध्यात्म की दृष्टि से भी उस घटना को देखें और उसका विश्लेषण करें। तो उसका परिभाषा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने लिखा है कि दर्शन वास्तविकता के स्वरूप का तार्किक विवेचन है। वास्तविकता के स्वरूप का तार्किक विवेचन है। वास्तविकता अर्थात जो जो घटनाएं सत्य पर आधारित हों, जो वास्तविक हो, जो सच्ची घटना हो। कोई भी मनगढ़ंत कहानी, कुछ भी मनगढ़ंत घटनाएं आप उसको इकट्ठा करके और उसका इतिहास नहीं लिख सकते हैं, उसके बारे में विश्लेषित नहीं कर सकते हैं। वो सत्य पर आधारित होनी चाहिए, वास्तविक होनी चाहिए। उसके रूप का तर्क के साथ विश्लेषण करना दर्शन कहलाता है। तो ये है इतिहास दर्शन। साहित्य को देखेंगे कि हिंदी साहित्य क्या है, हिंदी साहित्य के इतिहास के बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम प्रेमचंद की परिभाषा को देखेंगे। प्रेमचंद ने कहा कि साहित्य जीवन की आलोचना है, चाहे वह निबंध रूप में है, चाहे वो कहानी रूप में हो या काव्य रूप में हो। अर्थात साहित्य जो है वो जीवन में जो बुराइयां होती हैं, जो समाज में जो बुराइयां फैली रहती हैं, जो गलत चीज़ें हैं, जो समाज को, सामाजिक जीवन को प्रभावित करती हैं, लोगों के जीवन पर प्रभाव डालती हैं, उनकी आलोचना साहित्यकार अपनी कलम से करता है। और वो चाहे निबंध रूप में हो, चाहे वो निबंध के रूप में करे, चाहे वो कहानी के रूप में करे या काव्य के रूप में करे, लेकिन वो उनकी आलोचना करता है। अर्थात जो समाज में बुराइयां फैली रहती हैं उनकी आलोचना करता है, उनका विरोध करता है, उसी को साहित्य कहते हैं। और ये परिभाषा जो है प्रेमचंद ने दिया है। उसके बाद महावीर प्रसाद द्विवेदी क्या लिखते हैं, इनके अनुसार ज्ञान राशि कोष को साहित्य कहा जाता है। साहित्य किसे कहा जाता है? ज्ञान, ज्ञान राशि, राशि का अर्थ है धन, ज्ञान रूपी धन को, कोष, धन के कोष को, कोष मतलब भंडार, उसको क्या कहते हैं? साहित्य कहते हैं। अर्थात साहित्य के अंदर ज्ञान का भंडार भरा हुआ है, उसे ही हम साहित्य कहते हैं। और यदि उस साहित्य को पढ़ा जाए और अपने जीवन में उतारा जाए तो जीवन जो है बेहतर तरीके से चल सकती है, क्योंकि उसके अंदर ज्ञान भरा हुआ है। और यदि जो व्यक्ति साहित्य नहीं पढ़ेगा वो अज्ञानी रहेगा, वो जीवन को कैसे सुचारू रूप से चला पाएगा। इसीलिए साहित्य को पढ़ना आवश्यक है, क्योंकि इसमें ज्ञान का भंडार है। और ऐसा किसने कहा है? महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा है। उसके बाद हम अगला देखते हैं तेन के अनुसार। तेन ने क्या कहा साहित्य के बारे में? तेन ने कहा कि किसी भी साहित्य को, साहित्य के इतिहास को समझने के लिए उससे संबंधित जातीय परंपराएं, जो समाज में जातीय परंपरा होती है, अर्थात जो उस वक्त की जो जातीय, जाति की समस्या होती है, जो परंपरा होती है कि उच्च वर्ग जो होते हैं जाति, निम्न वर्ग, निम्न वर्ग के जो होते हैं, उच्च जाति होती है, निम्न जाति होती है, तो उनके बीच का सामंजस्य कैसा है? क्या उच्च वर्ग के लोग, उच्च जाति के लोग निम्न जाति के प्रति सहानुभूति रखते हैं या फिर उनके प्रति निंदा का भाव रखते हैं? दूसरा क्या है? राष्ट्रीय। राष्ट्रीय मतलब वहाँ की राष्ट्र की स्थिति कैसी है, अर्थात जो राष्ट्र है उसकी आर्थिक स्थिति कैसी है, उसकी सामाजिक स्थिति कैसी है। अगर अभी की देखा जाए तो राष्ट्र की आर्थिक स्थिति बहुत ही गिरी हुई है, बहुत अधिक ख़राब है, वो चाहे किसी भी राष्ट्र की हो, क्योंकि कोरोना वायरस से बहुत अधिक प्रभावित हुए हैं सभी राष्ट्र। तो राष्ट्र की स्थिति, उसके बाद सामाजिक वातावरण, समाज का वातावरण कैसा है, अगर हम किसी देश का साहित्य लिखते हैं तो उसका वातावरण कैसा है, वहाँ के लोग की सोच कैसी है, क्या वहाँ भ्रष्टाचार फैला है, क्या बेरोजगारी है, क्या वहाँ भुखमरी है, तो ये सारी चीज़ें हैं। क्या वहाँ पर चोरी डकैती होती है, वहाँ का वातावरण कैसा है, उसके बारे में भी साहित्य में लिखा होना चाहिए। साहित्य लिखने के लिए इस तथ्य की भी आवश्यकता है। उसके बाद है सामाजिक परिस्थिति। उसके बाद इन्होंने क्या कहा, सामाजिक परिस्थितियों का अध्ययन, जो समाज में परिस्थिति कैसा है, अर्थात जो वहाँ के लोग हैं वो अपने आप को कैसा महसूस करते हैं, क्या वो सुरक्षित महसूस करते हैं अपने आप को उस देश के अंदर, वहाँ की महिलाएं सुरक्षित हैं, तो वहाँ की परिस्थिति कैसा है, उसके बारे में भी अध्ययन किया जाता है और विश्लेषण किया जाता है, तो उसे हम साहित्य कहते हैं। ये सभी तथ्य आवश्यक हैं यदि एक साहित्य के बारे में हम लिखते हैं या बात करते हैं तो। तो इन्होंने तेन ने उसके तीन सूत्र बताएं, जाति, वातावरण और क्षण, इसके तीन आधारभूत सूत्र हैं। तो ये बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में कि तेन के तीन आधारभूत सूत्र कौन हैं, तो जाति, वातावरण और क्षण, ये तीनों आधारभूत सूत्र हैं। उसके बाद रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा साहित्य के बारे में? रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि प्रत्येक देश का साहित्य उसकी ज, उसकी जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। चित्त मतलब जो उनके चित्त में, जो उनके मन की जो धारणा है, जो उनके दिमाग की जो स्थिति है, उसकी उनकी जो सोच है, उसमें जो संचित, जो एकत्रित है, उसका प्रतिबिंब अर्थात आईना, उसका मतलब उसके बारे में साहित्य लिखा जाता है। मतलब किसी देश की जनता जो होती है वो उस कैसी सोच रखती है, उसकी कैसी धारणा है उस वक्त की, जिस जिस काल का साहित्य लिखा जा रहा है, क्या वो अपने देश के बारे में क्या सोचती है, लो उच्च जाति के बारे में क्या सोचती है, या फिर जो राजा हैं वो अपने प्रजा के बारे में कैसी सोच रखते हैं, मतलब वो किस तरह का एक सोच रखते हैं, उसी के उसी का संचित प्रतिबिंब साहित्य है, ऐसा रामचंद्र शुक्ल ने कहा। तो ये है साहित्य की परिभाषा। तो आज हम इतना ही पढ़ते हैं, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसके अगले भाग में, तब तक आप अपना ख्याल रखें।